हेलो दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है। बहुत सारे स्टूडेंट ये क्वेश्चन करते हैं, क्या ADIS सिर्फ बीटेक वाले कर सकते हैं, इंजीनियरिंग डिप्लोमा वाले ही कर सकते हैं, या बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री वाले ही कर सकते हैं? क्या इसके लिए एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, मैंडेटरी है? जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। वीडियो आखिरी तक देखिए कैसे आर्ट्स कॉमर्स वाले भी ADIS कर सकते हैं, वो भी एमएसबीटी से। जी हाँ, Maharashtra state board technical education से, जिस बोर्ड से सीएलआई का भी एग्ज़ाम होता है। CLI central labour institute I am talking about, the number one institute for ADIS in all over India. तो सेम सिलेबस है, सेम बोर्ड है और सेम एग्ज़ाम। तो दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक की ओर बिना टाइम वेस्ट किए हुए कि आर्ट्स वाले भी ADIS कैसे कर सकते हैं। और दूसरा रास्ता है एफएफ और तीसरा एफआई। तो इस शॉर्ट टर्म में महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में इसे शॉर्ट टर्म में कहा जाता है F R, F F, F I. Full form में देखते हैं क्या कहते हैं इसे। Fire service engineering, advance diploma in industrial safety and security management, post diploma in fire service, post diploma in fire engineering. तो fire engineering, fire service engineering दो साल का है और ये दोनों एक एक साल का है। तो अगर आपके पास ये तीनों डिप्लोमा में से एक भी है या कर लेते हैं तो आप एडमिशन, तो आप ADIS में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हैं। अब सवाल उठता है कि ये डिप्लोमा कौन-कौन कर सकता है। जी हाँ, तो ये डिप्लोमा कोई भी कर सकता है जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास हो, चाहे वो आर्ट्स से हो, चाहे वो कॉमर्स से हो या साइंस से, किसी भी फील्ड से हो, किसी भी स्ट्रीम से हो। ये एफ आर। दूसरा है एफ एफ। एफ एफ में भी कोई भी बंदा एडमिशन ले सकता है, चाहे वो आर्ट्स हो, चाहे वो कॉमर्स हो, चाहे वो साइंस हो, कोई भी बंदा। तीसरा है post diploma in fire engineering. इसमें भी कोई भी बंदा ले सकता है एडमिशन, कोई भी ग्रेजुएशन होना चाहिए उसको, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस। लेकिन इसके साथ कंडीशन अप्लाई क्या है इसमें कि प्लस टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए इसमें, वो भी फायर, फायर फील्ड सर्विस में।
दोस्तों आपको एक भी एक बात क्लियर करता चलूँ एक्सपीरियंस से रिलेटेड। दोस्तों पहले क्या था कि ट्वेल्थ बेस पे अगर आप एडमिशन ले रहे हो ट्वेल्थ के बेस पे एफ आर में, और एफ आर के बाद अगर आप ADIS करना चाहते हो तो आपको एक्सपीरियंस लगता था दो साल का। उसी तरह दोस्तों इसी में था, किस में था दोस्तों, एनी ग्रेजुएट प्लस दो साल का एक्सपीरियंस अगर आप पोस्ट डिप्लोमा फायर इंजीनियरिंग करते हो ADIS में एडमिशन लेने के लिए तो। लेकिन दोस्तों अभी कुछ सालों से ये ग्रेजुएट के बेस पे भी अगर आप एफ आई कर रहे हो तो उस पर भी आपको दो साल का जो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड था वो दोस्तों अब नहीं लगता है। आप जिस तरह एफ आर के बेस पर डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो ADIS में, उसी तरह आप एफ आई के बेस पे भी डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो ADIS में।
तो दोस्तों इस, आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से कोर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। और इस डिप्लोमा में प्लस पॉइंट क्या है कि ये कोर्स आप अपने जॉब के साथ साथ कर सकते हो। मोस्ट ऑफ द कॉलेज क्या होता है कि एक एक घंटा या दो घंटा लेक्चर होता है, वो भी इवनिंग बैच जॉब के बाद आप कर सकते हो। और कुछ कॉलेज ऐसे भी होते हैं जो वीकली लेक्चर लेते हैं, संडे संडे टू संडे एक साथ आठ या दस घंटे लेक्चर लेते हैं, ऐसे भी होता है। तो आप पे डिपेंड हो कौन से कॉलेज में आप चूज़ करते हो। तो दोस्तों किसी भी फील्ड में, किसी भी प्रोफेशन में शॉर्टकट से काम नहीं चलेगा। सेफ्टी फील्ड में अगर कैरियर बनाना है तो मिनिमम ये क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए, वो भी अगर आप स्पेशली आर्ट्स और कॉमर्स बैकग्राउंड है तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा। आर्ट्स कॉमर्स वाले भी एडमिशन ले सकते हैं, जो पहले ऐसे नहीं होता था, सिर्फ एफआर के ज़रिए आप ले सकते थे। लेकिन ये, ये जो एफएफ वाला और एफआई वाला जो है ये एक दो साल पहले ही इम्प्लीमेंट हुआ है। अगर कोई डाउट हो कोई तो आप कमेंट सेक्शन में सवाल कर सकते हैं, मैं आपका सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा अगर मेरे नॉलेज में हुआ तो। और सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें, और जिन्हें नहीं मालूम है इस फील्ड में सेफ्टी में उन्हें शेयर भी करें।
साथ में दोस्तों एक रिक्वेस्ट भी है दोस्तों, आपके कमेंट्स और लाइक से फ़ायदा ये होगा दोस्तों, दोस्तों कि मुझे मोटिवेशन मिलेगी आप लोगों के लिए इस तरह की जेन्युइन वीडियो लाने के लिए, आपकी, ताकि आपके जॉब में काम आए, ताकि आपके कोर्स में काम आए, कोर्स जो सेलेक्ट कर रहे हैं उनमें आपको फ़ायदा हो, और जो ये जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है जो आपको कहीं से जल्दी नहीं मिलती, जाके इंस्टीट्यूट से आपको बहुत कम चांस है, क्योंकि आप टेंथ के बेस पे जाओगे तो भी आपको ADIS करा देंगे और आप बीटेक के बेस पे जाओगे तो भी आपको ADIS करवा देंगे। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन से क्या होगा दोस्तों, लोगों में जागरूकता फैलेगी और वो अपना पैसा और टाइम सही जगह इन्वेस्ट करेंगे ताकि फ्यूचर में भी उनको फ़ायदा हो। तो इसीलिए दोस्तों एक तो मैं जैसे मैंने बताया कि मुझे मोटिवेशन मिलेगी, और दूसरा ये क्या है कि लाइक कमेंट से वीडियो की रीच ज़्यादा बढ़ती है और उन लोगों तक पहुंच जाती है दोस्तों जिन्हें जॉब I mean job की ज़रूरत होगी या जिन्हें कोर्स करने की ज़रूरत होगी, तो वो अपना टाइम और सेविंग बचा पाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Till then thank you very much and.